तो आज हम यहाँ बात करेंगे BSTC का शिक्षण अधिगम। जी हाँ, टीचिंग एप्टीट्यूड से संबंधित BSTC में जो क्वेश्चन आते हैं उनकी हम एक एक करके चर्चा करेंगे और ये आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा कि <clears throat> इसमें क्वेश्चन लगभग कॉमन सेंस वाले आते हैं और इनकी थ्योरी वगैरह पढ़ने की, याद करने की आवश्यकता नहीं है, केवल क्वेश्चन की practice कर लीजिए, ये आपके लिए सफिशियंट है। तो हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसमें लगभग क्वेश्चन ऐसे हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में, BSTC में, पीटीटी में आए हुए हैं और इसी पैटर्न पर आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे। तो शिक्षा का पहला क्वेश्चन है, शिक्षा का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? जी हाँ, तो आजीविका कमाना, बच्चों का सर्वांगीण विकास करना, पढ़ना व लिखना, बौद्धिक विकास करना। इस क्वेश्चन को अगर थोड़ा सा आप कॉमन सेंस भी लगाएं तो आप आंसर आराम से निकाल सकते हो कि शिक्षा का जो सबसे महत्वपूर्ण जो उद्देश्य है वो है आपका बच्चों का सर्वांगीण विकास करना। तो इसका दूसरा आंसर होगा सर्वांगीण विकास करना ही हमारा शिक्षा का उद्देश्य है। और उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक की सबसे मुख्य जिम्मेदारी क्या है? टीचर का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है सबसे इंपॉर्टेंट, उसके बारे में पूछा है कि वो क्या है। कठोर अनुशासन बनाए रखना, विद्यार्थियों को विभिन्न अधिगम शैलियों के अनुसार सीखने के मौके उपलब्ध करवाना, पाठ योजना तैयार करना और उसके अनुसार पढ़ाना, यथासंभव क्रियाकलापों का आयोजन करना। यहां पर अगर आप देखें तो ये सारे उद्देश्य, जिम्मेदारियां टीचर की होती है, आ, लेकिन यहां सबसे इंपॉर्टेंट जो रहेगा हमारा वो रहेगा दूसरा, विद्यार्थियों को विभिन्न अधिगम शैलियों के अनुसार सीखने के मौके उपलब्ध करवाना। अधिगम शैलियां आपकी अलग-अलग टाइप की होनी चाहिए जिसमें विभिन्न प्रकार के बच्चे जिस शैली से सीखे वही उनको मौका मिले सीखने का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक अच्छे शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या है? विषय वस्तु का पूर्ण ज्ञान, अच्छे संप्रेषण कौशल, संप्रेषण कौशल यानी कि कम्युनिकेशन स्किल, यानी कि अपनी बात को दूसरों तक पहुंचाने का कौशल, विद्यार्थियों के हित का ध्यान रखना या प्रभावी नेतृत्व गुण। तो अगर इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना पड़े तो अच्छे शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण जो गुण है वो होगा पहला, विषय वस्तु का पूर्ण ज्ञान। यानी कि विषय वस्तु का अच्छा ज्ञान होगा तो संप्रेषण कौशल भी होना चाहिए, विद्यार्थियों के हित का ध्यान भी रखना चाहिए, प्रभावी नेतृत्व भी होना चाहिए कि वो नेतृत्व कर पाए। लेकिन टीचर के लिए अगर बात करें, शिक्षक की जब बात आती है, क्योंकि बात शिक्षक की की जा रही है और टीचिंग की की जा रही है, तो कंटेंट जो है सबसे इंपॉर्टेंट होता है टीचर के लिए, जो आप डिलीवर कर रहे हो, तो उसके बारे में इसका पहला आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक प्रभावी शिक्षक वह है जो कर सकता है। क्या कर सकता है प्रभावी शिक्षक? कक्षा पर नियंत्रण, कम समय में अधिक सूचना देना, विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित करना, दत्त कार्य करने को ध्यानपूर्वक, दत्त कार्य को ध्यानपूर्वक जांचना। तो एकदम सिंपल है, आप आराम से बता सकते हो। इस क्वेश्चन का अगर आपको आंसर देने के लिए कहा जाए तो आप बिल्कुल बेझिझक होकर इसका आंसर तीसरा लगा सकते हैं कि विद्यार्थियों को सीखने के लिए मोटिवेट करना, यहां पर इस कंडीशन में इसका आंसर यही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से कौन सी अच्छे शिक्षक की विशेषता नहीं है? ध्यान रखना, नहीं पूछा है और एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन प्राय कर गलत हो जाते हैं। सत्य है, असत्य है, नहीं है या है, तो हमेशा क्वेश्चन को पहले समझें, उसके बाद ऑप्शन को देखें। तो कौन सी अच्छे शिक्षण की विशेषता नहीं है? स्वेच्छाचारी, जनतांत्रिक, सहानुभूति, वांछनीय सूचना देने वाला। वांछनीय का मतलब है जो जरूरी है। तो ये बात तो सही है कि जरूरी सूचना ही देनी चाहिए टीचर्स को क्लास में जो जरूरी है। सहानुभूतिपूर्ण ये भी सही है कि बच्चों के साथ में टीचर को सहानुभूति तो होनी चाहिए, तभी वो अच्छा कर पाएगा और बच्चों को वो अच्छा समझ पाएगा। उसके बाद में देखो, जनतांत्रिक भी होना चाहिए, माहौल एक डेमोक्रेटिक जो है एनवायरनमेंट जरूरी है। तो अब हमारे पास एक बच गया स्वेच्छाचारी। स्वेच्छाचारी थोड़ा नेगेटिव वर्ड है कि अपनी इच्छा से ही सब कुछ हो, तो ये थोड़ा ठीक नहीं है। तो अब नहीं पूछा है तो नहीं में आ गया पहला आंसर आपका स्वेच्छाचारी, एकदम सिंपल है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका अर्थ क्या है? उसको पर्याप्त धन संपन्न होना चाहिए, उसके उच्च अधिकारियों के संपर्क होने चाहिए, उसे अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने के लिए पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए, विद्यार्थियों के बीच उसकी अच्छी प्रतिष्ठा होनी चाहिए। तो यहां पर साधन संपन्न की जब बात की जा रही है, साधन संपन्न एक अध्यापक के लिए जो है सबसे इंपॉर्टेंट ज्ञान की दौलत। जी हाँ, टीचर वही अच्छा होगा जिसको सीखने का, पढ़ने का, ज्ञान प्राप्त करने का एक लालच हमेशा उसके ऊपर हावी रहेगा, जो बार बार पढ़ेगा तो उसको हम साधन संपन्न कहते हैं। तो यहां इसका आंसर आ जाएगा आपका विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का प्राप्त ज्ञान, ज्ञान यहां पर आ रहा है ज्ञान, तो इसका तीसरा आंसर आ जाएगा। धन संपन्न वगैरह ये सब जो है यहाँ जरूरी नहीं है, उच्च अधिकारियों के संपर्क की आवश्यकता नहीं है और अच्छी प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं है। यहाँ सबसे पहले अपने स्टूडेंट की जो समस्याएं हैं उनका वो समाधान करने वाला होना चाहिए, तो ये ज्ञान की दौलत उसके पास होना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखो सात नंबर, बच्चों को कक्षा में प्रश्न पूछने से रोकना चाहिए, पूछने के लिए प्रेरित करना चाहिए, पूछने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए, पूछने की अनुमति नहीं देना चाहिए। आपके हिसाब से इसका आंसर क्या हो सकता है? तो देखो, बच्चों को रोक नहीं सकते हम, बच्चों को प्रश्न पूछने के लिए मोटिवेट करना चाहिए। जितना बच्चा क्वेश्चन करेगा उतना ही बच्चा क्रिएटिव होगा। तो हमारे यहाँ पर क्या है कि क्वेश्चन पूछने का कल्चर नहीं है। बच्चे को क्वेश्चन पूछना बहुत जरूरी है ताकि वो सृजनात्मक हो, तो ये हम नहीं कर सकते। पूछने के लिए प्रेरित करना चाहिए, ये बिल्कुल सही बात है। हतोत्साहित ये नेगेटिव वर्ड है। क्वेश्चन पॉजिटिव है तो आंसर भी पॉजिटिव आना चाहिए। पूछने की अनुमति नहीं यानी कि ये भी नेगेटिव है, तो आंसर आ गया आपका positive. Question positive, answer positive, एकदम सिंपल। इसी प्रकार से आपको आंसर क्वेश्चन का आंसर ऐसे एग्जाम में देना है सोच समझकर। शिक्षक प्रशिक्षण का मूलभूत उद्देश्य क्या है? शिक्षक प्रशिक्षण का मतलब है टीचर की ट्रेनिंग। टीचर पढ़ाने वाला है उसकी भी बीच बीच में ट्रेनिंग होना बहुत जरूरी है। अगर उसकी ट्रेनिंग नहीं होगी तो उसका जो टीचिंग का जो स्किल है, कौशल, वो धीरे धीरे कमजोर पड़ने लग जाता है। तो यहां पर आप देखें कि टीचर की ट्रेनिंग क्यों जरूरी है। पहला कह रहा है छात्रों को पहचानने की योग्यता विकसित करने के लिए, शिक्षकों में आवश्यक कौशल विकसित करने के लिए, शिक्षकों की बढ़ती मांग पूर्ति करने के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो शिक्षक प्रशिक्षण की बात की जा रही है यहां पर, तो यहां आपको ध्यान रखना है शिक्षकों में कौशल, यहां पर जो शब्द आ रहा है कौशल, तो इसका आंसर यही होगा कि टीचिंग स्किल को डेवलप करना, विकसित करना, अपडेट करना, नई नई चीजों को सिखाना, तो ये जरूरी होता है टीचर के लिए। तो आंसर होगा दूसरा। नमा क्वेश्चन नाइन नंबर, कक्षा में पढ़ाते समय शिक्षक को ध्यान देना होगा कि, अब किस पर ध्यान देना होगा? श्यामपट्ट कार्य सुंदर, स्पष्ट तथा कलात्मक लिखाई में हो, श्यामपट्ट कार्य की विषय सामग्री महत्वपूर्ण हो, श्यामपट्ट कार्य विस्तार पूर्वक किया जाए, श्यामपट्ट कार्य संक्षेप में किया जाए। श्यामपट्ट का मतलब होता है ब्लैक बोर्ड। ब्लैक बोर्ड, आजकल व्हाइट बोर्ड चलते हैं, ब्लैक बोर्ड धीरे धीरे कम हो रहे हैं। तो यहां श्यामपट्ट कार्य की बात की जा रही है, तो यहां स्पष्ट सुंदर कलात्मकता की आवश्यकता नहीं है। आप टीचर जो है ब्लैक बोर्ड पर क्या लिख रहा है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, कंटेंट कितना दमदार है जो लिखा है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो आपको इसका विशेष ध्यान रखना है कि आंसर विषय सामग्री यानी कि कंटेंट, तो आंसर हो गया इसका दूसरा। इस प्रकार से यहां पर आंसर आ गया सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां देखो, निम्नलिखित में से व्याख्यान विधि का पद नहीं है। व्याख्यान विधि का पद नहीं है, तैयारी, प्रयोग, प्रस्तुतिकरण, मूल्यांकन। देखो व्याख्यान का मतलब क्या हुआ, लेक्चर, कि क्लास में बच्चों को लेक्चर दिया जाता है उसे हम व्याख्यान विधि कहते हैं। एक पढ़ाने का, एक सिखाने का, एक अधिगम का एक तरीका है, एक विधि है ये। तो ये कह रहा है कि तैयारी, तो तैयारी तो व्याख्यान के लिए तो जरूरी है, बिना तैयारी के तो आप लेक्चर कैसे दोगे, अच्छा प्रभावी नहीं दे पाओगे। और उसके बाद में है प्रयोग, उसके बाद प्रस्तुतिकरण, मूल्यांकन। मूल्यांकन भी होता है, जब आपने लेक्चर दे दिया तो उसके बाद में उसका मूल्यांकन किया जाता है कि क्या कमियां रही। प्रस्तुतिकरण मतलब उसका डिलीवर करने का पार्ट जो है प्रस्तुतिकरण है। तो प्रयोग जो है यहाँ इनसे थोड़ा सा डिफरेंट है, तो इसका आंसर आ गया पद नहीं है, नहीं पूछा है ध्यान रखना, तो प्रयोग वाला इसका सही आंसर आ गया। उसके बाद में देखो अगला क्वेश्चन, शिक्षार्थी शिक्षण की उत्तम प्रणाली, यानी कि शिक्षार्थी शिक्षण की उत्तम प्रणाली वह है जिसमें सबसे उत्तम प्रणाली क्या है, प्रश्नोत्तर की आवश्यकता नहीं पड़े, अध्यापक छात्रों से प्रश्न पूछें, छात्र अध्यापक से शंका समाधान करें, <clears throat> अध्यापक और छात्र दोनों प्रश्न पूछें। देखो टीचर ने पढ़ाया और पढ़ाने के बाद में छात्रों से प्रश्न पूछे, तो टीचर को पता लगा कि छात्रों को समझ में आ गई सामग्री, और अगर छात्रों ने कोई वापस प्रश्न नहीं पूछे तो इसका मतलब क्या हुआ? <clears throat> इसका मतलब ये हुआ कि बच्चों ने अभी तक जो है डाउट क्लियर किए नहीं है, या तो बिल्कुल भी समझ नहीं है। देखो समझ में आता है तो डाउट आता है, और डाउट नहीं आ रहा है तो इसका मतलब समझ में नहीं आया है। तो टीचर भी क्वेश्चन पूछेगा और स्टूडेंट भी क्वेश्चन पूछेगा, तो ये उत्तम प्रणाली मानी जाती है। तो अध्यापक और छात्र दोनों प्रश्न पूछें, ये इसका सबसे बेस्ट आंसर होगा इसमें। आगे देखो, शिक्षण का पहला चरण क्या है, यानी कि शिक्षण टीचिंग का पहला चरण क्या है, पहले से योजना बनाना, पाठ्य सामग्री को सुसंगठित करना, विद्यार्थियों का बैकग्राउंड जानना, उक्त में से कोई नहीं। तो यहां पर पहले चरण की जब हम बात करते हैं तो योजना बनाना ठीक है, पाठ्य सामग्री को सुसंगठित करना भी ठीक है, विद्यार्थियों का बैकग्राउंड जानना। देखो यहां पर इसका सही आंसर यही होगा तीसरा, क्योंकि एक टीचर जब पढ़ा रहा है तो बच्चों के बारे में उसको पता होना बहुत जरूरी है कि बच्चा किस प्रकार के बैकग्राउंड से आता है, और बैकग्राउंड को जानना इसलिए जरूरी है कि बच्चा बौद्धिक रूप से कितना सशक्त है। अगर बच्चा कमजोर है तो टीचर को अलग प्रकार का टीचिंग मेथड इस्तेमाल करके उसको समझाना होगा, पढ़ाना होगा। तो प्रत्येक विद्यार्थी के बैकग्राउंड का टीचर को पता होना बहुत जरूरी है अगर आपको प्रभावी शिक्षण देना है तो।
चलिए, तो इसका आंसर हो गया तीसरा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है? ध्यान रखना, मुख्य उद्देश्य पूछा है। तो पाठ्यक्रम के अनुसार सूचनाएं प्रदान करना, छात्रों के चिंतन की शक्ति का विकास करना, छात्रों को टिप्पणियां लिखवाना, छात्रों को परीक्षा के लिए तैयार करना। तो यहां पर शिक्षण का मुख्य उद्देश्य के अगर देखें तो परीक्षा के लिए तैयार करना, टिप्पणियां लिखवाना, ये चीजें थोड़ी सी अलग टाइप का है। तो यहां पर पाठ्यक्रम की सूचनाएं, यहां आप अगर इसके ऊपर गौर करें तो आपको कहीं ऐसा नहीं लग रहा है कि चिंतन शक्ति यानी कि सोचने की तार्किकता को विकसित करना शिक्षा का मूल उद्देश्य यही होता है। तो यहां पर आंसर आएगा दूसरा, चिंतन शक्ति का विकास करना। यदि आपकी कक्षा में एक बच्चा ध्यान नहीं दे रहा है तो आप क्या करेंगे? टीचर के लिए है ये, उसे दंड देंगे, उसका ध्यान आकर्षित करने के लिए प्रश्न पूछेंगे, उसे ध्यान देने को कहेंगे, उन बच्चों के उदाहरण देंगे जो ध्यान देते हैं। अब आपके हिसाब से टीचर को क्या करना चाहिए? एक उद्दंडी टाइप का बच्चा है जो आपकी क्लास में बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा है, वो कुछ और सोच रहा है, ध्यान तो दे रहा है लेकिन आपकी तरफ ध्यान नहीं दे रहा है, वो और कहीं ध्यान दे रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आप उसको दंड देंगे तो ये थोड़ा सा तरीका सही नहीं है। पनिश करना ये फाइनल ऑप्शन ये नहीं होता है। आप दूसरा बेहतर तरीका उसका देखो, उसका ध्यान आकर्षित करने के लिए प्रश्न पूछेंगे, उसे ध्यान देने को कहेंगे, ये भी एक नॉर्मल सा हो गया, ध्यान देने को कहेंगे। आप थोड़ा और प्रभावी करें इसको, उन बच्चों का उदाहरण देंगे जो ध्यान देते हैं। अब देखो दो और चार में से इसका आंसर आएगा, तो अगर आप दो और चार को कंपेयर करें तो दो इसका ज्यादा सही होगा, क्योंकि उसके ध्यान के लिए अच्छा टॉनिक है कि उसको एक बार प्रश्न पूछें कि बेटा बताओ मैंने अभी क्या पढ़ाया, अच्छा ये तो मुझे पता ही नहीं था। अब वो ध्यान देगा क्योंकि उसको पता लग गया कि क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और इसलिए अगले बार आपकी वो लाइनें, आपकी वो सेंटेंस, आपका वो लेक्चर, आपका कॉन्सेप्ट वो ध्यान से सुनने की कोशिश करेगा। तो इस कंडीशन में इसका सही आंसर दूसरा ही होगा। नेक्स्ट देखो पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक अध्यापक को पाठ योजना क्यों बनानी चाहिए? पाठ योजना क्यों बनानी चाहिए? क्रमबद्ध कार्य करने में सहायक है, सहायक सामग्री में प्रयोग में सहायक है, बच्चों के ज्ञान को ग्रहण करने में सहायक है, पाठ में विभिन्नता देने में सहायक है। देखो लेसन प्लान जब हम करते हैं, अध्यापक लेसन की प्लानिंग करता है, तो यहाँ क्रमबद्ध कार्य ठीक है, सहायक सामग्री में बच्चों के ज्ञान ग्रहण को जांचने में, पाठ में विभिन्नता देने में सहायक है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो विभिन्नता वाला इसका आंसर नहीं होगा, और क्रमबद्ध कार्य करने में सहायक, सहायक सामग्री प्रयोग में सहायक, बच्चों के ज्ञान ग्रहण, इसका आंसर होगा तीसरा कि पाठ की जो योजना है वो ऐसी होनी चाहिए जिसमें बच्चे का जो है कैचिंग पावर बढ़े, ज्ञान ग्रहण करने की, जांचने की जो शैली है वो विकसित हो सके, यानी कि पाठ की योजना इस प्रकार की होनी चाहिए। तो ये इसका बेस्ट आंसर होगा तीसरा। नेक्स्ट देखो, बच्चों में सीखने की प्रक्रिया कब गहनतम होती है, यानी कि कब वो सबसे ज्यादा अच्छा सीखता है? जब उन्हें क्रिया द्वारा सीखने को प्रोत्साहित किया जाए, जब वह समस्या समाधान में संलग्न हो, जब उन्हें स्वयं करने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया जाए, अच्छे से अच्छा करने के लिए बाध्य किया जाए। यानी कि ये कह रहा है क्वेश्चन कि कौन सी सिचुएशन में बच्चा सबसे अच्छा गहराई से सीखता है, तो उन्हें क्रिया द्वारा करने को प्रोत्साहित किया जाए। मतलब क्रिया का मतलब है कि उनको खुद को करने के लिए प्रोत्साहित करें कि आप खुद करके देखें। तो ये बात तो सही है, खुद करके देखते हैं तो हम ज़्यादा गहराई से सीखते हैं, अच्छा सीखते हैं। जब वह समस्या समाधान में संलग्न हो, ये बात भी सही है कि समस्या समाधान में वो जब शामिल है तो अच्छा सीखता है, वो सॉल्यूशन कर रहा है। जब उन्हें स्वयं करने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया जाए, ये बात भी सही है कि अगर वो खुद अपने हिसाब से स्वतंत्रता पूर्वक अगर करेगा तो और अच्छा सीखेगा, ये बात सही है। अच्छे से अच्छा करने के लिए बाध्य किया जाए, ये चारों ऑप्शन वैसे सही है, लेकिन सबसे कम सही इसका चौथा है, बाध्य किया जाए, ये थोड़ा नेगेटिव है। और <clears throat> अब इसमें आंसर जो आएगा, उन्हें स्वयं करने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया जाए और जब उन्हें क्रिया द्वारा सीखने को प्रोत्साहित किया जाए। देखो, जब हम पूरी तरह से स्वतंत्र छोड़ देते हैं बच्चों को, तब भी इस प्रकार की दिक्कत आ सकती है। और जब उन्हें क्रिया द्वारा सीखने को प्रोत्साहित किया जाए, यानी कि क्रिया के कन, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर वो खुद कर रहा है क्रिया और खुद करके कोई सीखता है तो ये इसका ज़्यादा सही होगा। पहला नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा गुण अपने छात्रों में सर्वाधिक पसंद करेंगे? कौन सा गुण है जो आप अपने विद्यार्थियों में सबसे ज्यादा लाइक करेंगे? उनकी जिज्ञासा, उनकी आज्ञाकारिता, उनकी सहानुभूति, उनका सहयोग। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर पहला होगा कि बच्चे की जो जिज्ञासा है वो अच्छी होनी चाहिए, जानने की उत्सुकता जो है वो अच्छी होनी चाहिए और उसी से बच्चा आगे बढ़ता है, उसी से बच्चा कंटेंट को अच्छे से ध्यान से सीखता है। तो बाकी ये चीज़ें भी ज़रूरी है, लेकिन यहाँ बच्चे के लिए, स्टूडेंट के लिए ज़्यादा ज़रूरी है।
अठारह नंबर क्वेश्चन देखो, छात्रों की खेल में रुचि पैदा करने के लिए आप क्या करेंगे? आप स्वयं उनके साथ खेलेंगे, खेलों के महत्व पर भाषण देंगे, जाने माने खिलाड़ियों का उदाहरण देंगे, स्कूल टाइम टेबल में खेल के लिए एक पीरियड रखेंगे। यहां पर अगर आप देखें, खेल में भी बच्चों की रुचि होना बहुत जरूरी है। आप स्वयं उनके साथ खेलेंगे, ये बात तो सही है, लेकिन उतनी सही नहीं है जितना प्रभावी तरीके से होना चाहिए। खेलों के महत्व पर भाषण देंगे, भाषण थोड़ा सा नेगेटिव हो गया कि भाषण देना, तो ये भाषण बच्चे नहीं सुनेंगे आपका। जाने माने खिलाड़ियों का उदाहरण देंगे, ये बात ठीक है, लेकिन उतनी ठीक नहीं है। तो अब आपके पास चौथा एक ही ऑप्शन है और यही सही होगा। स्कूल टाइम टेबल में खेल का एक पीरियड रखना चाहिए, हर दिन उनको खिलाना चाहिए, और खेल का एक पीरियड होगा तो बच्चे खेलेंगे और उससे खेल में उनकी रुचि पैदा होगी। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखो, अधिगम की प्रकृति दिखाई देती है। नेचर ऑफ लर्निंग किस प्रकार का होता है? रटने में होता है, प्रक्रिया और उत्पाद में होता है, केवल उत्पाद में होता है, केवल प्रक्रिया में होता है। देखो, हम कोई चीज को पढ़ते हैं तो हम ये देखें कि वो प्रोडक्टिव है या नहीं है, हमने क्या पढ़ा। मान लो कि आपको ये कहा जाए कि सात घंटे की सेल्फ स्टडी आपके लिए बहुत जरूरी है, लेकिन सात घंटे काउंट करोगे या सात घंटे के साथ आप प्रोडक्टिविटी काउंट करोगे, तो प्रोडक्टिविटी काउंट करना बहुत ही जरूरी है यहां पर। तो प्रोडक्टिविटी को हम कहते हैं उत्पाद, और प्रक्रिया को मतलब कहते हैं कि हम खुद करते हैं प्रक्रिया। अधिगम की प्रकृति दिखाई देती है प्रक्रिया और उत्पाद में, तो ये इसका आंसर हो गया दूसरा। नेक्स्ट देखो, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में पृष्ठ पोषण आवश्यक है। पृष्ठ पोषण की आवश्यकता यहां पर अध्यापक के लिए है, विद्यार्थियों के लिए है, अध्यापक और विद्यार्थी दोनों के लिए है, कक्षा में क्रमोन्नति के लिए। तो इसका आंसर होगा तीसरा, जो पृष्ठ पोषण है यानी कि जो कक्षा का और कंटेंट का जो मैनेजमेंट है वो दोनों के लिए जरूरी है, अध्यापक के लिए और विद्यार्थियों के लिए। प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? प्राथमिक स्तर यानी कि पांचवी क्लास तक की जो पढ़ाई होती है बच्चों की, उसमें व्याख्यान विधि अच्छी होती है, खेल विधि अच्छी होती है, परियोजना विधि अच्छी होती है, प्रदर्शन विधि अच्छी होती है। देखो, बच्चों को व्याख्यान देना ये मेरे हिसाब से सही नहीं है, बच्चों को व्याख्यान नहीं दिए जाएंगे। खेल विधि, परियोजना, परियोजना विधि बड़ों के लिए होती है और प्रदर्शन विधि भी बड़ों के लिए है, तो इसका आंसर आ गया दूसरा, छोटे बच्चों को हम खेल खेल में बहुत अच्छे से सिखा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विद्यार्थियों के अधिगम को बढ़ाने, अधिगम का मतलब होता है लर्निंग या सीखना। अधिगम को बढ़ाने वाला वैकल्पिक चर क्या है, यानी कि अल्टरनेट क्या होगा अधिगम को बढ़ाने का? बुद्धि, वातावरण, शिक्षण गुणवत्ता या समय। देखो, सीखने का विद्यार्थियों के अधिगम को बढ़ाने वाला, यानी कि सीखने के लिए बढ़ाने का जो विकल्प है हमारे पास, यहां पर अगर हम ये बात करें कि शिक्षण की गुणवत्ता, तो मेरे हिसाब से ये ज़्यादा बेस्ट होगा। ये टीचिंग की जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, और क्वालिटी अच्छी होगी तो आपको नहीं लग रहा है वातावरण अपने आप अच्छा हो जाएगा, और वातावरण अच्छा होगा तो बुद्धि अपना आप बढ़ जाएगी, और समय भी हमें मैं वैल्यू पता लग जाएगी टाइम की। क्या आ गया इधर, चल चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। शिक्षण प्रशिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है, यानी कि टीचर ट्रेनिंग क्यों करवाई जाती है? शिक्षण व्यवसाय के प्रति प्रेरित करने के लिए, शिक्षण कौशलों की दक्षता विकसित करने के लिए, विद्यार्थियों की पहचान की योग्यता विकसित करने के लिए, अध्यापकों की बढ़ती मांग को पूर्ति करने के लिए। यहां पर अगर देखें तो मांग को पूर्ति करना ये थोड़ा सा नेगेटिव है। विद्यार्थियों की पहचान करने की योग्यता विकसित करना ये इसका आंसर नहीं हो सकता। और अब इन दोनों में से आंसर आएगा तो व्यवसाय के प्रति प्रेरित करना ये कमजोर है, तो शिक्षण कौशलों की दक्षता विकसित करना यानी कि टीचर की जो स्किल है उसकी पावर को बढ़ाना बहुत जरूरी है, तभी वो बच्चों को बहुत अच्छा कंटेंट डिलीवर कर पाएगा और अच्छे बच्चों को तैयार कर पाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जटिल तथा कठिन विषय वस्तु का शिक्षण कराना चाहिए छात्रों के अनुसार, खंडों में, बाद में, बीच बीच में। अगर आपका चैप्टर बहुत ज्यादा जटिल है तो उसकी विषय वस्तु बहुत कठिन है, तो अब आप उसको क्या करेंगे? छात्रों के अनुसार की बात करेंगे तो छात्र तो कहेगा इसको रहने ही दो फिर, तो छात्रों के अनुसार हमें नहीं चलना है। और खंडों में ठीक है, बाद में ठीक नहीं है, बाद में तो क्या, बाद में तो कभी आता ही नहीं है, बीच बीच में भी नहीं है, तो इसका आंसर होगा खंडों में। यानी कि मुश्किल चीज को पार्ट में डिवाइड कर दो, तोड़ दो उसको अलग अलग पार्ट में, उसके बाद में उसको डिलीवर कीजिए, पढ़ाइए, एग्जाम्पल देकर बहुत अच्छे से बच्चा समझेगा, नाचने लग जाएगा बच्चा। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा मानसिक क्रियाओं का स्तर नहीं है? मानसिक क्रियाओं का, मेंटल एक्टिविटी, बोध, चिंतन, स्मृति, वर्णन। आप अगर गौर करें तो ये दिमाग के अंदर होता है, ये माइंड से जुड़ा हुआ आपको नहीं लग रहा है, एक माइंड से जुड़ा हुआ है। वर्णन जो है ये थोड़ा सा अलग है, तो इसका आंसर यही होगा।
बोध भी दिमाग में होता है, चिंतन भी दिमाग में होता है, स्मृति भी दिमाग में होती है, वर्णन बाहर होता है। <clears throat> नेक्स्ट, कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों का अधिगम परिलक्षण है उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं का, माता-पिता के सहयोग का, मानसिक स्वास्थ्य और समायोजन का, अभिरुचि और अभिप्रेरणा का। देखो ये कह रहा है कि कक्षा कक्ष में यानी कि क्लास के अंदर जो स्टूडेंट है आपके, उनका जो सीखने का परिलक्षण है, सीखने का यानी कि अधिगम सीखना होता है और परिलक्षण। अब <clears throat> इसका आंसर क्या होगा? उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं का, माता-पिता के सहयोग का ये आंसर इसका नहीं हो सकता, मानसिक स्वास्थ्य और समायोजन का, अभिरुचि और अभिप्रेरणा का। देखो अगर हम क्लास की बात करें तो यहां इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा अभिरुचि और अभिप्रेरणा का, कि बच्चा कितना मोटिवेटेड है, सीखने के लिए कितना तैयार है, ये फैक्टर जो है ज्यादा काम करता है कक्षा कक्ष में। उसके बाद में देखो अगले क्वेश्चन की ओर, निम्न में से कौन सा विस्तृत विस्मृति का कारण नहीं है? विस्मृति भूलना कारण नहीं है, नहीं पूछा है, ध्यान रखना, गलत पूछा है। सीखने में कमी, स्मरण करने की इच्छा, मानसिक द्वंद्व, सीखने की दोषपूर्ण विधियां। देखो ये कह रहा है कि विस्मृति यानी कि भूलने का कारण नहीं है, नहीं है तो ये सीखने में कमी तो भूलने का कारण तो ये है, और स्मरण करने की इच्छा, स्मरण करने की इच्छा है तो ये तो कारण मानसिक द्वंद्व होता है, सीखने की दोषपूर्ण विधियां, इसका आंसर होगा दूसरा। स्मरण करने की अगर इच्छा होती है तो आप उसको भूलेंगे नहीं। इंसान भूलता कब है? जब आपको पढ़ने में इंटरेस्ट बिल्कुल भी नहीं है, तो आप मानकर चलो कि आप उस चीज को याद नहीं रख पाओगे। अगर आपको इंटरेस्ट आ रहा है ना पढ़ने में, आपको मजा आ रहा है, तो आप मान के चलो कि उसको आप लंबे टाइम तक याद रखोगे, कभी भूल ही नहीं सकते। तो 27 क्वेश्चन हो गए और अब हम दो क्वेश्चन और पढ़ेंगे, तीन क्वेश्चन। 28 नंबर देखो, वह कारक जो अधिगम को प्रभावित नहीं करता है, प्रेरणा, अधिगम विधि, वर्ष का महीना, विषय वस्तु की प्रकृति। आप इनको अगर देखें तो एक ऑप्शन ऐसा है बिल्कुल अलग थलग सा लग रहा है, नहीं लग रहा है आपको वर्ष का महीना, वह कारक जो अधिगम को प्रभावित नहीं करता है, महीना जो है प्रभावित नहीं करता है, बाकी चीजें सीखने से संबंधित है।
अधिगम के दो प्रकार कौन से? आगमन और निगमन, नकारात्मक और सकारात्मक, बनावटी और वास्तविक, शिक्षक एवं शिक्षार्थी। तो इसका एक सिद्धांत जो है लर्निंग का, वो आगमन और निगमन है। देखो, आगमन का मतलब होता है कि सामान्य से विशिष्ट की ओर, और निगमन का मतलब होता है विशिष्ट से सामान्य की ओर पढ़ना और सिखाना। तो ये होगा इसका अधिगम का प्रकार। लास्ट क्वेश्चन है तीस, सीखना क्या है? ज्ञान का स्तर, ज्ञान की ऊष्मा, प्राणी मात्र के व्यवहार में सुधार लाने के लिए, प्राणी मात्र के व्यवहार को प्रेरित करने के लिए। देखो यहां पर अगर देखें तो ज्ञान की ऊष्मा, ज्ञान का स्तर, सुधार लाना, ये चारों ही ऑप्शन वैसे सीखने से संबंधित सही है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि व्यवहार में सुधार ये ज्यादा प्रभावशाली है कि हम क्यों सीखते हैं, कोई भी चीज हम क्यों सीखते हैं, अपने व्यवहार में उत्तरोत्तर सुधार, पॉजिटिविटी लाने के लिए। तो यहां पर तीसरा आंसर होगा कि व्यवहार में सुधार लाने के लिए। तो ये थे आज के टीचिंग एप्टीट्यूड के तीस क्वेश्चन और इसकी हमने practice की है। और आपने अगर अच्छे से इनको सुना है ध्यान से, तो आप मान के चलो कि एग्जाम में आपके क्वेश्चन जो है सही होने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे और इसी बेस पर आपको BSTC में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो नेक्स्ट टाइम मैं अगली सीरीज लेकर आऊँगा पीटीटी के एग्जाम में, ये जो BSTC एग्जाम में आने वाले जो क्वेश्चन है उनके महत्वपूर्ण प्रश्नों की, और अच्छे से एक बार आप समझने की कोशिश करना और नो डाउट आप बहुत अच्छे से इनको समझ सकते हो। बाकी हम मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you.